कि अधार आधार के लिए और देखने बाले आधूनिक भाड़त की इतियास का पाट थड़ अभी तक हम लोगोंने सीवाजी और उनके प्रसासन के अधार तक अर्था ने बारे तक देख चुके थे अब इसके आगे की घटना देखनी है कि आगे का सिस्टम ये कैसे चलता है फ्रेंज ये सेशन जो आपका इस्पेसली बीपीसी जो भी स्टूडेंट आपके एपियर होना चाहते है उन्हें स्टूडेंट के लिए काफी जादा हेल्पूल होगा क्योंकि बीपीसी में जो क्व बातों को हमने इस पार्ट में आपका सामिल किया है इसलिए फ्रेंट साफ कंटिन्यू बने हम आपको ये आठ से दस सेशन में कंप्लीट आधूनिक भाड़त की कंप्लीट आपको किलियर कर देंगे आपका सौट के साथ साथ आपका वन लिनियर वेस्टम करा रहा है ताकि आपको डाइरेक्ट एकजा में जो क्वेसंस पुछे जाते हैं उस टाइप के क्वेसंस आपको मिलते जाएंगे फ्रेंज के साथ में मैं अब्जेक्टिव सेशन में लिया होगा आपके लिए दूनिक भाड़त की इतियास का जो की आपके लिए काफी ज्यादा हेल्फूल ह बिना लेट्स्तार्ट करेंगे हम फ्रेंज आज के डीघ निकाली कौम आज के तृम और येके ला स्देंड की क्लास में कबर करेंगे मराठा यदिन पेश्वा और सीवा जी के उत्रा अधिकारी कौन-कौन हुए और आपके पेश्वा का क्या आपका क्या अधिकार हुआ करता तो उनके बारे में सभी पॉइंट को लोग देखेंगे ठीक है फ्रेंथ आए पिरा लेट की वेस्टार्ट करेंगे सेशन अगर फ्रेंथियो अच्छा लग रहा हो तो आप जरूर अ्शेजन को लाइक करें अपने फ्रेंध को भी जरूर सेज करें अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आए फ्रेस देखते आगे एक और बात ऐसा नहीं कि सिर्फ BPSC का टार्गेट है तो सिर्फ BPSC के एक्जाम में आएंगे जो भी ए स्टुजेंट बिहार दरोगा या फिर अधर किसी एक्जाम में बैठना क्वेस्टन होते है इसलिए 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 ही अचाम्स को करने माइं बैंद करते हैं सभी को कबर अब करते हुए आपके लिए session बनाया है और यह आपके लिए काफी जादा helpful भी होगा देखते हैं फ्रेंट किया कहते हैं हमारा मराठा के अधीन पेश्वा इसके अंतरगत क्या जानना है कि पेश्वा जो होता है पेश्वा जो पत था जो कि मंतरी का पत था एक किस रूप में मराठा शासन मे अपना रोल करता था इनके बारे बेचाड़ा है तो फ्रेंज ये कहता है कि मराठा एक अत्यादिक लड़ाकू और हिंसक जाती था हमने बदया था को सिवा जी जी समय आपने जब चर्मो उदकर्ष पे हुआ जब उनके पिता जी थे साह जी भोस ले जब वह एक अपने आपक प्रशासक के रूपे आगे निखारने की कोशिस किये तब जाकर एक मराठा जाती का एक लड़ाकू जाती का पाउदया हुआ जिसे मराठा के नाम से जाने लगा तो फ्रेंज गहारा है कि मराठा एक अत्यादिक लड़ाकू और हिंसक जाती था जिसने दक्कन के छेतर में पुत्र आपस में लड़ पड़े जिनके दो पुत्रों की आपकी मुर्तियु कर दिया और मुज़म जो था है वहेड बन गया फिर उसके बाद उनके पुत्र चार हुए फिर आपस में लड़े फिर उन वेसे एक ने तीन की अत्या कर दी तो इस तड़ा से उनके बीच में आपके मराठा ने अपना सर उठाया और मराठा ने अपनी पहुच अगल अलग एक पैट बना ली राइट फिंस उसके बात कर रहा स्थानिय नेता ने सिवा जी से सिवा जी ने 16-174 में स्वत्तांत मराठा राजय के सपना की अर्धात के अमने पताया था कि राजय विसेख किया 16-174 में और हिंदु धर्म रक्षक के रूप में वह आगे निखर कर आए ठीक है प्रेंस उन्हें ने दो प्रगार की करें स्टार करी थी एक चौत और दूसरा कौन ठीक है आपका एक क्या करते सर दस ठीक है जिसमें क्या था कि आपका एक बट्टा दसवा इसा आपका कुल आयका लेना होता था ठीक है और एक था आपका कुल अनाज के उत्पादन का एक बट्टा चौता इसा किलेड़े फ्रेंस तो क्या हुआ कि 16-24 में स्थापना गिया उनकी प्रसास्निक प्रणाली हिंदू मुस्लिम संस्ताओं की मिश्रण में थी ऐसा नहीं था कि वो अट्टर दूस्मंद है ठीक है लेकिन हिंदू का आपका प्रवग आपका सवर्थक जरूर थे पेशवर आज की अस्थापना के बाद मराटों की प्रसास्तिक प्रणाली में कई परिवर्तन किया ठीक है पेशवर पद का जवागमन हुआ तो उसके बाद काफी जादा परि योगदान था ठीक है मराठा संग की उधाय में राजा राम द्वारा मराठा सरदारों को जागीरे पड़दान करने के कदम में महतवपूर योगदान था जो आपके जागीर होते थे जागीर का मतलब होता है बड़े-बड़े चमिंदारों की जो बड़ी सम्पत्ति हुआ कर दी थी उसे जागीर के नाम से जना जाता था इन जागीरों के योगदान की वजह से आपका मराठा संझोता काफी जादा मस्बूत हो गया था, इस संझ के अधार का निर्मान बाजी राव प्रतम के समय हुआ था, बाजी राव प्रतम, ठीक है जब साहू ने बिभीन मराठा सर्दारों को अलग अलग छेत्रों में चौत और सर्देश मुख को सुलने के लिए अधिकार प्रदान किये ठीक है जो आपके उनके पिता जी थे आपके सहाजी बोसले ठीक है और उनके आपका जब उनकी जब सिवा जी की जब आगी की पीडी जब बड़ी तो जो साहू हुए वह क्या कर दिया अलग अलग जो जमिनदार थे उनको चौत और आपका सर्देश मुखी दो प्रकार को मैंने बताया कर वह उसले के लिए हड़ आपका जितने भी जमिनदार लोग दे उनने अलग लग रूपे क्या दिये काड़े दिये जि इस मराटा संग के प्रती अपनी सावागिता का अवास हुआ ठीक है मराटा संग के सरवदिक मौत पूर्ण मराटा सरदार निमली की थे उनमें थे बड़ार के भोसले ठीक है आपके बड़ोडी के गयकबार ठीक है इंदोर के होलकर ग्वालियर के सिंधिया और पूना के प अपनी राजसासन को कंचिनुटी बड़ार के पेशवा ठीक है समझ सकते हैं कि कितने राजे इसमें सामिल होग है आप बड़ार बरोद्रा से चलिए तो वहां से गुजरात के अरिया पूरा कोबर होता चला आएगा इंदोर के होलकर के तरह पहुँचिएगा तो मद्यपर अपनी राजसासन को कंचिनुटी बना के रखें यह बहुत बड़ी अच्छी चालती और यह मराटा संकी बहुत मजबूत एक पकर थी आगे की बात करें तो मराटा की अधील पेश्वा की अगर बात करें तो पेश्वा मराटों के प्रतीवफदार मंत्री थे ठीक है पेश्वा जो होते थे मराटों के प्रती बाफदार मंत्री थे जिनकी निवक्ति कौन करते थे राजा को बिभीर प्रसासनिक एवं राजनीतिक मुद्दो पड़ सलाह देने के लिए की गई थी ठीक है पेश्वा बास्तम में जो पत था वो मंत्री पत था ठीक है और वह कि पर चूच किया जाता था ताकि राजा को समय समय पर उनके उप्युक्त सलाह को अर्थक प्रशासनिक और राजनीतिक छेत्रों में सलाह को देने का काणिया करे ठीक है कुल साथ पेश्वाव में सर्वदिक योगे पेश्वा बाजिराव प्रतम थे ठीक है पेश्वा बाज प्रतम जिनके दर्वार में ताना जी थे राइब फ्रेंस जिनके सेनापदी कौन थे ताना जी ठीक है देखते फ्रेंस आगे तो क्या कहते आपका अब देख लीजे बाला जी विश्वनातन अब सभी के बाड़े में चाहर पांच जो सबढ़क के लिबुक ताकी समराज को संगठीच चांगे ऌए अगलग स कव है। थासिल कर मराटा समराज्य का विष्थार किया और पेश्वा के पद को और अत्यदिक मौतपोर्ण बना दिया ठीक है बाला जी विश्वनाथ जो 1713 में से लेकर 1721 तक रहे वह साहू जी के द्वड़ा पेश्वा पद पनिटके गये थे और उनके कारेकाल में और अधिक उनका विकास हुआ राइट फेंस उसके बाद आता आपका बाजी राव प्रतम अर्थात की पेश्वा बाजी राव प्रतम इनका कारेकाल 1721 से लेकर 1740 तक रहा ठीक है वह बाला जी विश्वनाथ का बड़ा पूत्र था ठीक है जो आपका बाला जी विश्वनाथ थे जो की आप के साउजी दोड़ा आपका न्युक्त किये गए थे 1713 से 1721 तक थे अब उन्हीं का पूत्र थे आपका बाजी रव प्रत्र ठीक है जो क्या हुए वह बाला जी पिस्वनात का बड़ा कुत्र थे और 20 वर्स के आयो में ही अपने पीता के बाद पेश्वा का पत गरहन कर लिया ठीक है समझ सकते हैं कितना जादा जिम्यवार बेखती थे हो उसके बाद कर बात करें तो वह सिवा जी के बाद गुडिला तकनीक का सबसे बड़ा पति पादन था ठीक है गुडिला एक इस्पेसल तकनीक हुआ करती थी जिसमें गुर्सवार के माद्यम से आपकी जो क्या करते लड़ाई करने की एक नई मेठट बनाई थी ठीक है सिवा जी ने तो कहते है सिवा जी के बाद गुरिला तकनीक को सबसे अधिक प्रतिपादन क्यों किसने किया था बाजी रॉप प्रतम ने राइट फ्रेंस उसके बाद कि अगर बाद करें तो कहता है अमड़ा बाला जी बाजी रॉप ठीक है बाला जी बाजी बाजी रॉप नाना साहब के नाम से भी जाना जाते हैं याद होगा आप लोगो नाना साहब जो अपने पीता बाजी राओ के मिर्थिव के बाद पेस्वा बना था ठीक है सबसे उपर विश्वनात बाला जी उनके बड़े पूत्र थे आपका बाजी राओ प्रतम और बाजी राओ के पूत्र थे बाला जी बाजी राओ प्रतम की मिर्थिव हुई तो बाला जी बाजी राओ उनके के जगा पर पेश्वा बने ठीक है पानी पद की तिर्थिय यूद में अपने पुत्र विश्वास राओ और चेचेरे बाई सदा सिव राओ की मिर्थिव के सदमे के कारण उनके बाद आपका पद पे कुपत किस ने संबाला उसके बाद संबाला माधव राओ प्रतम ने ठीक है जो कि 171 से लेकर 1772 तक आपके पेश्वा का पद संबाले रहा है बाला जी बाजी राओ की मिर्थिव के बाद उनका 17 वर्स या पुत्र माधव राओ प्रतम पेश्वा बना सिर्प 17 वर्स की उमर में 16 वर्स की उमर में हो किया मत किया स द्दक्राओ में ठीक है और माधो राव प्रथम थे वही तक पेश्वा पद की जो जिम्मेवाडी थी उतनी संसक्ति के साथ वो संभाल सके इनके मिर्थिव के बाद पेश्वा पद का जो आपका जितना गड़िमा थी वो गड़िमा दीरे-दीरे क्या होने लगी फ्रेंस कम होने लगी यह क्या कहता फ्रेंस पूना के पूना में इस्थित पेश्वा सचिवाले हजूर दप्तर कहलाता था हुजूर दप्तर कहलाता था पूना में इस्थित पेश्वा का सचिवाले था ठीक है और पेश्वा का यह जो सचिवाले था यह क्या कहलाता था हुजूर दप्तर के ना अपने जागीरों पर स्वतंत रूप से सासन कर सकते थे उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं थी ग्राम की ग्राम सबसे छोटी काई थी जिनकी चेश्चाम ने कर दिया था और इनके जो प्रमुक होते तो उसे पाटी या पटेल का जाता था ठीक है उसके बाद का था पलूटे प्रणाली के तहट किसानों को भुग्तान के माल के रुप में करना पड़्ता था लेकिन ज़्यादा तर समय उन्हें प्रतिवर्स फसल के बाद क्रिस्टी उत्पादों का भुगतान करना परता था ठीक है बलूटे प्रनाली एक प्रनाली थी बलूटे प्रनाली जिनके दाथ क्या था किसानों को भुक्तान माल के रुप में करना पड़ता था लेकिन जदा तर्समें उन्हें प्रति बर्स फसल के बाद किसी उत्पादों का भुक्तान करना पड़ता था अर्थात की जो माल होती ती, अर्थात की जो कर होते थे, फस्रस्यल की रूप में ही वो दे सकते थे, उसके बार बरस्टरचार के रोगताम के लिए उन्हें देश मुख, देश पांडे और आपका दरकदारों की न्यूकती की गई थी, ठीक है देश मूख देश पांडे और दरदारों की हमने पताया था कि यह सब पद थे लेकिन आपके जब सीवा जी आये सीवा जी के कारेकाल में यह आपके जो आपका बंसानुगत सिस्थम में चलता था उस बंसानुगत सिस्थम को हटा दिये थे फिरिंद्स यह देख लीज के बेटा राजा तो वो सिस्टम यहाँ पर उन्होंने हटा दिया था देखते आगे की बात तो क्या कहता है इसकी निसकर्स क्या निकलता है इनके आपका प्रशासन सिस्टम से इनके निसकर्स यही निकलता है कि स्वतंत मराटा राजे की असापना राजवीती का धार मुगल स सेना आपका पहुचने वाली थी उनसे पहले यह रेडी हो चुके थे खान तेश के का पतन अहमद नगर का धीरी धीरे खत्म होते जाना और दक्कन छेत्र में मुगल सुभेदारी प्यवस्ता ने मराठो के जीवन के परतेग पक्स को प्रभावित किया और सीवाजी की नेत्र करते थे उन बढ़ते हुए मनमाना को रोकने के लिए सिवाजी की उदय होना एक लाज़मी चीज़ था और जिनके बज़े संगा उदय भी हुआ लेकिन दुरुभाग इसे मराठा संग ब्रिटीस समराजे के समाने टिक नहीं पाया ठीक है लेकिन दुरुभाग इस बात का था कि ब्रिटीस समराजे के सामने जो हमारा कौन था ब्रिटीस समराजे के सामने जो मराठा संग था वो ठीक नहीं पाया क्यों क्योंकि उनकी पास सैनिक भी ज्यादा था हमारे पास सैनिक भी कम थे ठीक है उनके बाद उनके पास नय किस्मी के हतियार भी थे जिनके बज़ सीबा जी स्वात्वाइत के बारे में थूरा सम्य चर्चा करें तो सीबा जी के उत्रहाइति जटस म्राटासरृं Owen मराठा संग जो परतमान में भाड़त के 10% में सीत है 1644 से 1818 तक चला 1644 में सिवाजी ने मराठा आपकी समराजी किन्यू रखी और स्वतंत राष्ट के रुपने उसे घोशित किया उसके बाद से यह सिस्टम चला कब तक 1818 तक ठीक है अपने छेतर के बिस्ताड किया हाला कि 1818 के बाद आप समाप्त नहीं कहिएगा क्योंकि नाना साब 1857 में भी लड़े हुए थे राइट वेंस उनकी स्वतंत्र जो आपकी राजे थी वो खतम हो गई थी अपने छेतर की बिस्ताड किया सिवा जी को मराठा समराजे के संस्थाफक माला जाता है और जिनों ने इसे संगठित लूप में इसे परदान किया ठीक है प्रंतु पेशबाओ के अधीन इस समराजे का तेजी से विस्तार हुआ और मोडे घाट गे और निबला कर सर्वदिक परवावसारी माराठा परिवार थे ठीक है जो सबसे जादा प्रचलीत हुए ठीक है उसके बाद गर बात करें फ्रेंस तो इनके शिवा जी के उत्रादिकारी की बात करें फ्रेंस है तो एनमे सबसे पहला जो उत्रादिकारी आता है इनका पहला आताप का सामभाजी ठीक है फ्रेंज पहला कोना आताप का सामभाजी जो की 1680 से लेकर 1689 इस भी तक रहा है ठीक है उबेश सीवा जी के छोटे पुत्र थे ठीक है और अपने बड़े भाई राजा राम के विरूद उत्रा अधिकारी के यूद में बिचय प्राप करने क के बाद सियासन रूट हुए ठीक है अपने बड़े भाई के साथ उन्हें लड़ना पड़ा राजा राम और उनके साथ लड़ने के बाद वह 1680 में रासियासन पे पैठे ठीक है उसके बाद कि अगर चर्चा करें हमनों फ्रेंज तो आपका सियासन राजपुत मराठा गट बंधन को टालने के लिए और दक्कन सुल्तान में अपने पुराने संवन्दों को पूरा स्थापना करने के लिए अपने पीता की बिस्तरबादी नीतियों का पूरा लागू किया ठीक है और ताकि वह अपने सिस्टम को मरा था कि गट बंधन के वड़ाई उनकी जो आपकी उसके बाद आपजर खान के मारने के बावजूर भी उन्होंने क्या किया था एक गटबंदन किया था ठीक है और जिनके फाल सुरुप उनके जीते हुए राजवी ने वापस मिले थे तो इस वज़ा से सिवा जी का आपका एक रवाया था कि वह क्या करते थे कि अपने जितने लेते थे 16 leads मुगल सासक ने अगरेंग जेव अपने बिद्रोही पुत्र सहाज्याता अकबर का पीछा करते वुए दक्षिन भारत पहुचा संबाजी द्वारा साज्याता अकबर को सरण देने के कारण अरंग जेव ने उसकी अत्या करवा दिए राइट फ्रेंज, सांभा जी क्या किये, उनको रख लिए, अपने सरण में रख लिए, उनके बेटे साजादा अगबढ थे तो, ठीक है, लेकिन जब साजादा अगबढ को मालूम चला इनको अरंगजेव को, तो अरंगजेव ने उनकी मिर्तिव करवा दी, राइट राम ने सासन संभाला, और मराठा की परंपरा को आगे बढ़ाया, उसने मराठा को विस्तरवादी निती को जाली रखा, और दक्कर के मुगल छेत्रों पर आक्रमन करने की परंपरा भी शुरुवात रखी, ठीक है, मुगल से टक्कर लेते रहो, अक्टूबर 1689 में जुल्फिकार खान के नेत्रितों में मुगल सेना ने रायगाड पर आक्रमन किया, ठीक है, और संभा जी के पूरे पडिवार, जिसमें उनके पुत्र साहू भी सामिल्थे, को बंदी बना लिया गया, ठीक है, जुल्फिकार खान हमने पताया था, जिनक सेना के साथ वो टाइफ हो गया, अर्थार की संधी कर ली, और आपका राजाराम जब आक्रमन किये उन पे, तो उनके बीच में आपी काफी ज्यादा लड़ाई हुई, जिनके पुल्फिकार रूप आपके राजाराम के पूरे पडिवार को वो कैयाद कर लिया, जिन साथा जो की जिन जी के पतन के मराटों के रजानी बन गई थी, में संभाजी की मिर्टिव हो गई, ठीक है, अब बात क्या होती है, ध्यान दीजेगा, फ्रेंस, कि यहाँ पे आपका जिन जी जो की आपका करनाटका का हिस्सा था, करनाटका और के लिए का हिस्सा इन पड़ आपका सिवा जीन जो अपना कपजा जमाया था वहीं पर उनकी पूत्र सांबाजी की मिर्थिव हो जाती है। अपने बताया था कि 1689 इसवी में उनके पूत्र थे उनके पूत्र साहजादा थे और अग्जेप के सहजादा अकबण उनको अपने सरण में लिये थे जिनके बजस्चे उनकी मारने की बात हुई थी और आपका 17 इसवी में उनकी मिर्थिव भी हो गई कहां पर हो गई आपका राजा राम के मिर्थिव के बाद उसकी बीद्वा ताडा भाई ने अपने पूत्र सिवा जी दूतिय को गदी पर बेठाया और स्वयम उसकी सनक्चक बन गई उसने नागरिक और सहने दोनों संधरभों में संकट के समय मरटा राजे की इसवी प्रधान की मुगलो के चित पावन ब्रामन बलाजी विश्वनात के सयोग से तड़ाभाई को गद्धी पे उतर दिया गदी को, गदी से उसे उतार दिया, right friends, मुगलो के चितपावन, ब्रामन बळाजी, चेक है, बळाजी बिश्वनात के सयोग से ताड़ा भाई को गदी से उतार दिया, हलाकि ताड़ा भाई महां के लिए अच्छी थी, लेकिन उसके बावजोत भी मुगल के चड़ाने की आपका तड़ाबाई और आपके बलाजी विश्वनाथन के बीच में साहू 1707 से लेकर 1749 तक आपके काड़ेगरत रहें ठीक है साहू जोकी पुत्रते राजाराम के उनकी आपकी काड़ेकाल 1707 से लेकर 1749 तक रहें मुगल सासक बादुर सा ने साहू को कैद से मुक्त कर दिया जिसके कारण ताराबाई और साहू के मद्यम मराठा गती को लेकर संगर्स हो गया ठीक है ताराबाई और साहू दोनों आपस में लड़ पड़े साहू ने खेरा के यूद में ताराबाई को प्रास्त कर साथारा को कबजे में ले लिया या बारब्टु पर 1707 की कटना है जो century….जो रॉजे था मराठा संग बन रहा ठीक है Ottawa.. इन दोनों प्रतीद्वण्दी शक्तियों के मद्य सफर।क्ता अंतॉ्ना संधी के दोड़ा हुआ। ठीक है यह इनके बीच में संधी हो गई कब हुई 1731 में और वह संधी का नाम था बढ़ना संधी बहुत जाला इंपर्टेंट क्वेस्चन है बढ़ना संधी किनके किनके बीच हुई थी कब हुई थी ताड़ा बाई और साहु के बीच में हुई थी कब हुई थी 1731 में तेदिक बिस्ताड पेस्वाकाल में हुआ था, ठीक है, क्योंकि पेस्वाकापद काफी ज्यादा important माना जाता है, आसा friends, point clear हो गया होगा, किसी को इस point पे किसी को कोई doubt नहीं रहा होगा, अगर किसी कोई doubt रहा है, तो आप हमें करें, अगले पार्ट में हम लोग देखेंगे कुछ important topic को इसके बारे में, आपका आदुनिक भारत का अगला करम अर्थात की पार्ट की पार्ट में कुछ नई चीज़ों को लेकर रमाएंगे, जो की आपकी exam के लिए काफी से जादा helpful होगा, thank you very much friends, अगर जाते जाते एक काम जरूर करके जाएगा like बड़न पर click करना ना भूले